अगर आप इन दास्तों से जा रहे हैं तो हो जाएं सावधान क्योंकि भारत के ये रास्ते माने जाते हैं भूतियाब। हम हल रोज किसी न किसी रोडिया हाईवे के बिज़रते हैं। क्या करी आपको ऐसा लगा है कि जब आप ट्रेवल कर रहे हैं तो कुछ अंचाहा सा अंसुना सा वाकिया आपकी साथ हुआ हो। मसल्यन है कि कोई अचानक से आपके सामने आ गया हो या कोई चीक आपके कानों में सुनाई दी गई हो। अगर आप किसी सुनसान हाईवे पर जाप में ड्राइव कर रहे हैं और अचानक से कोई सफेज साड़ी पहनी औरत दिख जाए या फिर अचानक किसी रास्ते में गुजरते हुए आपके सरीम में खुद्वूत या कमपन छूने लगें। एक बार को आप भी डर जाएंगे ड्राइवरों ने बताये कि राज में अचानक एक सफेज साड़ी पहनी औरत दिखाए देती है जिससे उनका ध्यान तूर जाता है और एक्सिडेंट हो जाता है। एक और बार औरत दिखने के बाद ही ड्राइवरों को महसूस होता है कि राज का तापमान अचानक गिर रहा है और रोड भी सिकुर रही है। कई ने ये भी बताये कि जब सफेज साड़ी वाली औरत दिखती है तो रीड की हट्टी के नीचे कमपन महसूस होता है। दिल्ली कांटमेंट रोड इस रास्ते पर भी सफेज साड़ी वाली औरत दिखाए देती है। दिल्ली के लोगों के लिए रास्ता पहले से ही भूत्या है। यहां से गुजरतिवक उन्हें डर लगता है। ऐसा उन्होंने कई पर बताया है। ऐसा कोई नहीं जो इस रास्त कम ऐस अभाविक रूप से ज़्यादा होते हैं सीधे सब्दों में कहें तो इस रास्ते पर भूत की वज़ें से जादा हथ से होते हैं इस हाइवे को पार करने में लोग इसलिए भी डरते हैं क्योंकि इसके दोनों कोनों पर मंदिर है ऐसी माननेता है कि मंदिर में पूजा किये बिना निकलने वाले लोगों को बहुत परिशान करते हैं जिसका नतीजा खास सा होता है इस हाईवे से गुजलने वाले अधिकांस ब्राइवर्स को सफेज साड़ी पहनी और एक लंबी औरत दिखा देती है नमबर 4 मर्मट आइलेंड रोड मुंबई का मर्मट आइलेंड जितना खुब सुरत है उस तक पहुचने का रास्ता उतना ही ड्रामना है यह रास्ता कावी सक्रा और सुनसान भी है ड्राइवरों ने बताया कि उन्हें इस रास्ते पर रात में एक साधी का जोड़ होगा बता दे यह इसी रास्ते पर है दिल्ली जैपूर हाइवे पर रात के वक्त ड्रावने किस से अकसर सुनने को मिलते हैं यहां से गुजरने वाले ड्राइवरों का कहना है कि वे बता नहीं सकते कि उन्होंने असल में क्या अनुभव किया है खास कर तब जब वे भानग करके ज़रूर बताएं और इसी तरह के और धी इस वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करने